Hello everyone, welcome to my channel CTET and KVS classes. Myself Moushmi. तो आप सब कैसे हो? I hope आप सभी लोग बहुत ही बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। तो जैसे आप सभी लोग जानते हैं, Bihar 7th phase की तैयारी जो है हम लोग शुरू कर चुके हैं, क्योंकि इसकी एग्ज़ाम जो है वो अगस्त में हो जानी है, ये क्लियर बता दिया गया है। तो इसमें हम लोग बिहार का जो जीके है उससे संबंधित जो भी बिहार का जो प्रश्न है वो सारे कंप्लीट कर रहे हैं और साथ ही आज से हम लोग भारतीय राष्ट्र आंदोलन जो है इसकी क्लास को शुरू कर रहे हैं, जो 1885 से 1947 तक की जो घटनाएँ हैं। तो इसकी आज ये पहली क्लास है। तो जो भी चैनल से नए जुड़े हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। अब बहुत लोगों को लग रहा होगा ये जो भारतीय राष्ट्र आंदोलन है ये एक छोटा सा टॉपिक है, तो ऐसा नहीं है। ये 1885 से लेकर 1947 तक जितनी घटनाएँ हुई है उन सारी घटनाओं के बारे में आप लोग को पढ़ना है और ये आपके सिलेबस में भी क्लियर दे दिया गया है। भारतीय राष्ट्र आंदोलन जो है ये क्लियर साफ तरीके से लिख दिया गया है, इससे आपके प्रश्न जो है वो रहेंगे ही। तो अब 1885 से लेकर 1947 तक कौन-कौन सी घटनाएं हैं जिसे आपको पढ़ना है, तो उसे एक बार देख लेते हैं। तो जैसे देख लीजिए 1885 में कांग्रेस की स्थापना, 1905 में बंगाल का विभाजन, 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना, 1907 में कांग्रेस का विभाजन। अब ये सब जो है ये सारी घटनाओं को आपको पढ़ना है। अब साथ ही इसे भी ध्यान रखना है, जैसे 1905 में क्या हुआ था, तो बंगाल का जो विभाजन है वो 1905 में हुआ था। कांग्रेस का विभाजन कब हुआ था, तो 1907 में हुआ था। तो अब और देख लीजिए क्या क्या पढ़ना है। तो 1908 में खुदीराम बोस को फांसी दी गई थी, जिसे आपको पढ़ना है। 1909 में मार्ली मिंटो सुधार अधिनियम हुआ था। 1913 में गदर आंदोलन हुआ था। 1914 में प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत हुई थी। तो प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत कब हुई थी? 1914 में। 1915 में गांधी जी का भारत आगमन हुआ था, यानी गांधी जी जो है वो भारत में आगमन किए थे, वो आए थे। 1916 में लखनऊ समझौता हुआ था, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन रहते ही है। 1916 में लखनऊ समझौता हुआ था। फिर 1916 में होम रूल लीग आंदोलन भी हुआ था और साथ ही 1917 में चंपारण सत्याग्रह, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है चंपारण सत्याग्रह, इससे भी बहुत ज़्यादा प्रश्न मिलेंगे। 1918 में अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन हुआ था। 1918 में खेरा आंदोलन हुआ था। 1919 में रोलेट एक्ट हुआ था। 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड, ये भी आपका इसी में आ जाता है, भारतीय राष्ट्र आंदोलन में ही आ जाता है जलियांवाला बाग हत्याकांड। 1920 में असहयोग आंदोलन हुआ था। 1922 में चौरा चौरी कांड हुआ था। 1923 में स्वराज पार्टी, 1924 में कांग्रेस का बेलगाम अधिवेशन हुआ था। 1925 में काकोरी कांड हुआ था। 1918 में साइमन कमीशन हुआ था। 1929 में लाहौर अधिवेशन हुआ था। ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आगे देखते हैं, अब देखिए उन्नीस सौ उनतीस में दांडी मार्च हुआ था, 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ था, 1931 में गांधी इरविन समझौता हुआ था, 1930 में प्रथम गोलमेज सम्मेलन हुआ था, 1931 में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, 1932 में तृतीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था, 1932 में पूना समझौता हुआ था, 1940 में पाकिस्तान की मांग, 1942 में क्रिप्स मिशन और 1942 में फिर भारत छोड़ो आंदोलन। फिर यहाँ देखिए 1942 में क्या हुआ था, आज़ाद हिंद फौज, क्लियर है, आज़ाद हिंद फौज की जो स्थापना हुई थी 1942 में। फिर 1945 में बेबेल योजना, जिसे शिमला समझौता भी कहा जाता है, वो हुआ था। 1946 में नौसेना विद्रोह हुआ था। 1946 में फिर कैबिनेट मिशन हुआ था और 1947 में माउंटबेटन योजना हुआ था। अब ये सब जो आपको दिखाया गया है इन सभी के बारे में आपको पढ़ना है, क्योंकि ये जो भारतीय राष्ट्र आंदोलन है 1885 से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस, ये पूरा जो है आपको जितना दिखाया गया है वो सब इसमें आपको पढ़ना है। तो भारतीय राष्ट्र आंदोलन एक छोटा सा टॉपिक नहीं है, बहुत ही बड़ा है और इसे बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोग को कंप्लीट करना है। एक एक पॉइंट को ध्यान में रखना है, किसी भी पॉइंट को इसमें हमें छोड़ना नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ देखिए भारतीय राष्ट्र आंदोलन जो 1885 से उन्नीस सौ सैंतालीस तक का होता है, इसे तीन चरणों में बांटा गया है। ये जो भारतीय राष्ट्र आंदोलन में जितनी भी घटनाएं आपको दिखाई गई है 1885 से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक की घटनाएं, उन सभी घटनाओं को क्या किया गया है, तीन चरणों में बांटा गया है। कौन-कौन से चरण है? पहला जो है उदारवादी चरण है, जो 1885 से 1905 तक का है। उदारवादी चरण कितने से कितने तक में है? तो 1885 से लेकर 1905 तक उदारवादी चरण है। और उग्रवादी चरण दूसरा जो है वो है उग्रवादी चरण। अब उग्रवादी चरण को 1905 से लेकर 1919 तक की जो घटनाएं हुई है उन्हें उग्रवादी चरण में रखा गया है। और फिर नेक्स्ट है गांधीवादी चरण, जो 1919 से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक की घटनाएं है उन्हें गांधीवादी चरण में रखा गया है। तो यहाँ पे देख लीजिए कंप्लीट हो गया 1885 से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस, जिसमें उदारवादी चरण में क्या आ जाता है, 1885 से 1905 तक की घटनाएं। उग्रवादी चरण में क्या आता है, 1905 से लेके 1919 तक की घटनाएं। गांधीवादी चरण में 1919 से लेके उन्नीस सौ सैंतालीस तक की घटनाएं जो है वो आता है। तो यहाँ तक क्लियर है। अब यहाँ देख लीजिए उदारवादी नेता। अब ये जो उदारवादी चरण है 1885 से लेके 1905 तक का है, जो घटनाएं हैं उसमें वो उदारवादी चरण है। अब इसमें कौन-कौन से नेता आते हैं, तो दादा भाई नौरोजी आते हैं, फिरोज शाह मेहता आते हैं, गोपाल कृष्ण गोखले आते हैं और एम जी रानाडे आते हैं। क्लियर है। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए, उदारवादी चरण, उदारवादी का नाम से ही पता चलता है उदार यानी कि दयालु, कृपालु, उदारवादी है। तो उदारवादी चरण मतलब ही होता है उसमें जो भी नेता आते हैं वो उदार प्रवृत्ति के हैं, यानी कि उनका नेचर जो है उनका जो स्वभाव है वो उदार प्रवृत्ति के है, वो थोड़े नम्र दिल के हैं। और ये लोग क्या करते थे, उदारवादी चरण के जो नेता थे, ये लोग अपनी प्रार्थना जो है वो प्रार्थना पत्र और प्रतिवेदन द्वारा सरकार तक अपनी मांगों को पहुंचाते थे। ये लोग उदारवादी नेचर के थे, दयालु कृपालु टाइप के थे। तो ये लोग क्या करते थे, ये लोग झगड़ा पे, मारपीट पे, इस पे विश्वास नहीं करते थे। ये लोग प्रार्थना पत्र और प्रतिवेदन के द्वारा सरकार तक जो रहती थी उसकी मांग, जो भी मांग रहे वो उनको पहुँचाते थे। तो उदारवादी के नेता कौन कौन है इसे ध्यान रखिएगा, दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, गोपाल कृष्ण गोखले, एम जी रानाडे, ये सब जो है उदारवादी चरण के नेता हैं। अब यहाँ देखिए उग्रवादी नेता। अब उग्रवादी जो है उसमें कौन कौन से नेता है। उग्रवादी मतलब भी क्या हो जाता है, उग्र यानी कि गुस्से वाला, उग्र प्रवृत्ति का, यानी क्रोध जिसमें ज्यादा हो, तो उसमें कौन कौन आ जाते हैं, तो लाला लाजपत राय आ जाते हैं जो पंजाब केसरी के लिए जाने जाते हैं, बाल गंगाधर तिलक आते हैं जिन्होंने नारा दिया था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। तीसरे आते हैं बिपिन चंद्र पाल, चौथे आते हैं अरविंद घोष। ये लोग जो नेता है ये उग्रवादी नेता है। यहाँ देखिए त्रिगुट नाम से जाने जाते हैं। कौन कौन नेता है जो त्रिगुट के नाम से जाने जाते हैं, तो यहाँ पे दे दिया गया है लाल, बाल और पाल, यानी कि लाल मतलब लाला लाजपत राय, बाल मतलब बाल गंगाधर तिलक और पाल मतलब बिपिन चंद्र पाल। ये तीनों जो है, ये तीनों क्या है, त्रिगुट के नाम से जाने जाते हैं। ये क्वेश्चन भी रहता है कि त्रिगुट के नाम से जाना जाने वाला जो नेता है वो कौन कौन है, तो लाला लाजपत राय है, बाल गंगाधर तिलक है और बिपिन चंद्र पाल है। तो ध्यान कैसे रखना है, लाल, बाल और पाल, इन तीन नाम से आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ देखिए अठारह सौ पचासी भारतीय राष्ट्र कांग्रेस, कांग्रेस अधिवेशन। अब यहाँ से हम लोग कांग्रेस अधिवेशन जो है उसे शुरू कर रहे हैं। तो भारत के राष्ट्र आंदोलन में कांग्रेस की स्थापना देश में एक बड़े आंदोलन का नेतृत्व करने तथा ब्रिटिश सरकार की सुरक्षा कपाट के रूप में हुआ था। अब ये जो भारतीय राष्ट्र कांग्रेस है इसकी स्थापना जो है वो क्यों हुआ था, तो एक बड़े आंदोलन का नेतृत्व करने के लिए और साथ ही जो ब्रिटिश सरकार की सुरक्षा है उसके सुरक्षा कपाट के रूप में जो है इसकी स्थापना हुई थी। अब इसकी स्थापना जो है भारतीय राष्ट्र कांग्रेस की जो स्थापना है ये कब हुई थी, तो 28 दिसंबर 1985 में इसकी स्थापना हुई थी। अब इसके संस्थापक कौन थे, तो एलन ऑक्टेवियन ह्यूम थे, जिसे ए ओ ह्यूम कहा जाता है। ये कहाँ के थे, ये स्कॉटलैंड के थे। क्लियर है, ये स्कॉटलैंड के थे। अब यहाँ देखिए स्थान कहाँ पे स्थापना हुई थी, तो मुंबई के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में इसकी जो है स्थापना हुई थी। अब यहाँ देखिए वायसराय, इसके वायसराय कौन थे, तो लॉर्ड डफरीन थे। अब वायसराय होते क्या है, तो एक शाही अधिकारी होता है। जो वायसराय होता है वो एक शाही अधिकारी होता है जो एक देश का या फिर एक प्रांत पर शासन करता है, उसे कहा जा-, कहा जाता है वायसराय। यहाँ देख लीजिए दादा भाई नौरोजी ने इसका नामकरण भारतीय राष्ट्र कांग्रेस किया था। अब जो ये कांग्रेस अधिवेशन जो है ये भारतीय राष्ट्र कांग्रेस जो नामकरण पड़ा था, इसका नामकरण किसने किया था, तो दादा भाई नौरोजी ने किया था। अब दादा भाई नौरोजी जो है ये किस दल के नेता थे, तो उदारवादी दल के नेता थे, यानी कि नर्म दिल के थे, उदार प्रवृत्ति के थे।
क्लियर है यहाँ तक? अब पहले इसका नाम जो है वो भारतीय राष्ट्र संघ था। जो भारतीय राष्ट्र कांग्रेस जो है जिसे हम लोग पढ़ रहे हैं, इसका पहले नाम क्या था? तो भारतीय राष्ट्र संघ था। लेकिन बाद में क्या हुआ, दादा भाई नौरोजी जो थे उन्होंने इनका नाम बदला, इनका नामकरण किया और इसका भारतीय राष्ट्र कांग्रेस इसका नाम रख दिया। तो इसे ध्यान रखना है कि पहले जो भारतीय राष्ट्र कांग्रेस है उसका पहले नाम क्या था? तो भारतीय राष्ट्र संघ था। किसने इसका नामकरण किया था, दोबारा नाम बदला था? दादा भाई नौरोजी ने। यहाँ देखिए कांग्रेस से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु। अब कांग्रेस से संबंधित कुछ बिंदु है, कुछ पॉइंट है। तो लॉर्ड डफरिन का कथन। अब लॉर्ड डफरिन जो है उन्होंने क्या कहा था? कांग्रेस जनता के उस अल्पसंख्यक वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है जिसकी संख्या सूक्ष्म है। इनका कहना था कांग्रेस जो है वो जनता के उस अल्पसंख्यक वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है, मतलब उस अल्पसंख्यक वर्ग का प्रतिनिधित्व कर रही है जिसकी संख्या जो है वो थोड़ी सी है। अब फिरोज शाह मेहता का क्या कथन था? तो कांग्रेस की आवाज जनता की आवाज नहीं है। ये सभी का अलग-अलग कथन था कांग्रेस के संबंध में। तो कांग्रेस की आवाज जो है वो जनता की आवाज जो है वो नहीं है। बाल गंगाधर तिलक का क्या कथन था? यदि हम वर्ष में एक बार मेढक की तरह टटराए तो हमें कुछ नहीं मिलेगा। अब ये कथन किसका है? जैसे आपसे क्वेश्चन ही पूछ देगा कि यदि हम वर्ष में एक बार मेढक की तरह टटराए तो हमें कुछ नहीं मिलेगा, ये कथन किसका है? ये कथन किसने कहा था कांग्रेस से संबंधित? तो बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। इसका मतलब क्या हो गया कि अगर आप पूरे साल ना पढ़ो, पूरे मंथ जो है आपका बेकार जा रहा है, आप नहीं पढ़ रहे हो और एग्जाम के दो दिन पहले आप पढ़ने बैठ जाओ, तो आपका वही हो गया कि आप पूरे साल जो है कुछ नहीं किए और एक दिन में आप जो है टटराने लगे मेढक की तरह, तो उससे आप कुछ नहीं कर पाओगे। इसलिए अभी से मेहनत जो है उसे शुरू कर दीजिए, किसी भी हाल में इस एग्जाम को क्वालिफाई करना ही है। नेक्स्ट देखिए जित्रा का क्या कहना था? तो स्वर्ण हिंदुओं का फांसीवादी कांग्रेस है। इन्होंने कहा था स्वर्ण जो है वो हिंदुओं की फांसीवादी कांग्रेस है। नेक्स्ट है अरविंद घोष, इनका कथन था कांग्रेस की मृत्यु क्षय रोग से होगी। अब इन्होंने क्या कह दिया कि कांग्रेस की जो मृत्यु है वो क्षय रोग से होगी। इन सारे पॉइंट्स को ध्यान रखिएगा किसने कौन से कथन कहे हैं। अब यहाँ देख लीजिए महत्वपूर्ण कांग्रेस अधिवेशन। अब जो कांग्रेस अधिवेशन हुए थे, जो जो भी कांग्रेस अधिवेशन हुए थे उनमें से महत्वपूर्ण कौन-कौन से थे उन्हें देख लेते हैं। अधिवेशन 1885। अब 1885 का जो अधिवेशन हुआ था कहाँ पे हुआ था? मुंबई में हुआ था। अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी, जो कि हिंदू थे। विशेषता क्या था? 72 प्रतिनिधित्व ने भाग लिया था। क्लियर है? अब आपसे क्वेश्चन कैसे पूछेगा, जैसे पूछ देता है अठारह सौ पचासी का जो अधिवेशन है वो कहाँ हुआ था? तो कहाँ हुआ था? मुंबई में हुआ था। किसके अध्यक्षता में हुआ था? व्योम चंद्र बनर्जी की अध्यक्षता में हुआ था। इसकी विशेषता क्या थी? तो इसकी विशेषता ये थी कि बहत्तर प्रतिनिधि जो थे उन्होंने भाग लिया था इसमें। अब अधिवेशन आता है अठारह तो अधिवेशन अठारह सौ छियासी ये कहाँ पे हुआ था? कोलकाता में हुआ था। अध्यक्ष कौन थे? दादा भाई नौरोजी थे। ये एक फारसी थे। क्लियर है, ये फारसी थे। अब नेक्स्ट है अधिवेशन अठारह सौ सतासी, जो कि कहाँ पे हुआ था? मद्रास में हुआ था। अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयबजी थे, जो कि एक मुस्लिम थे। और इसकी विशेषता क्या थी? प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। ये जो थे ये प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थी, यही इसकी विशेषता थी। नेक्स्ट है अधिवेशन अठारह सौ अट्ठासी, जो कि कहाँ हुआ था? इलाहाबाद में हुआ था, प्रयागराज में। अध्यक्ष कौन थे? जॉर्ज यूले थे, जो कि एक ईसाई थे। इसकी विशेषता क्या थी? प्रथम अंग्रेज गैर भारतीय अध्यक्ष थे। अधिवेशन अठारह सौ छियानवे स्थान कहाँ था? कोलकाता में हुआ था। अध्यक्ष कौन थे? रहीमतुल्ला सयानी थे। विशेषता क्या था? पहली बार वंदे मातरम गाया गया था। अब यहाँ देख लीजिए, क्वेश्चन अगर ये पूछता है पहली बार वंदे मातरम कहाँ पे गाया गया था, किस अधिवेशन में गाया गया था, तो क्या होगा? अधिवेशन अठारह सौ छियानवे में पहली बार वंदे मातरम जो है वो गाया गया था। कौन से स्थान पे गाया गया था पहली बार वंदे मातरम? तो कोलकाता में गाया गया था। और किसकी अध्यक्षता में पहली बार वंदे मातरम जो है वो गाया गया था? तो रहीमतुल्ला सयानी के अध्यक्षता में ये पहली बार गाया गया था। तो यहाँ से ही आपके कितने सारे क्वेश्चन बन जा रहे हैं। तो इन सभी पॉइंट्स को आपको नोट कर लेना है और ध्यान से एकदम याद रखना है इन सभी चीज़ों को। अब इसमें एक चीज़ और देख लीजिए क्या क्या दिया गया है। जो अधिवेशन अठारह सौ अट्ठासी है इसमें इलाहाबाद में हुआ था। इसके अध्यक्ष जो थे जॉर्ज यूले, ये ईसाई थे। अब यहाँ अधिवेशन अठारह सौ सतासी के अध्यक्ष जो थे बदरुद्दीन तैयब जी, ये मुस्लिम थे। अब यहाँ अठारह सौ छियासी का जो अधिवेशन था दादा भाई नौरोजी पारसी थे। और यहाँ जो अधिवेशन अठारह सौ पचासी का था व्योमचंद्र बनर्जी, वो हिंदू थे। अब ये बताना क्या चाहते थे, हर किसी के जो अध्यक्ष थे वो अलग-अलग धर्म के थे। इसमें बताया क्या जा रहा था कि पूरे भारत का जो है प्रतिनिधित्व करते हैं। ये जो कांग्रेस है ये पूरे भारत का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। कांग्रेस अधिवेशन जो है ये अलग-अलग धर्म का प्रतिनिधित्व नहीं करते, ऐसा नहीं है कि अलग-अलग धर्म का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, नहीं। कांग्रेस अधिवेशन जो है वो सारे धर्म को साथ लेकर चलते हैं, वो यही बताना चाहते थे। तो यहाँ तक क्लियर है। पहली बार वंदे मातरम जो है वो किस अधिवेशन में गाया गया था? तो अठारह सौ छियानवे के अधिवेशन में। किसके अध्यक्षता में? रहीमतुल्ला सयानी के। पहली बार कहाँ पे गाया गया था वंदे मातरम? तो कोलकाता में गाया गया था। इन सारे पॉइंट्स को ध्यान रखना है। फिर अधिवेशन आता है उन्नीस सौ पाँच, जो कि कहाँ पे हुआ था? वाराणसी में हुआ था। तो क्वेश्चन अगर पूछता है कि अधिवेशन जो उन्नीस सौ पाँच है वो सबसे पहले कहाँ हुआ था? तो वाराणसी में हुआ था। किसकी अध्यक्षता में हुआ था? गोपाल कृष्ण गोखले के अध्यक्षता में हुआ था। इसकी विशेषता क्या है? तो बंगाल विभाजन की आलोचना। अब उन्नीस सौ पाँच का जो अधिवेशन है इसमें क्या हुआ था? बंगाल विभाजन की आलोचना की गई थी। नेक्स्ट है अधिवेशन उन्नीस सौ छह, जो कि कहाँ हुआ था? कोलकाता में। तो अधिवेशन उन्नीस सौ छह अगर पूछा जाता है कहाँ पे हुआ था, किस स्थान पे हुआ था, तो कोलकाता में हुआ था। किसकी अध्यक्षता में हुआ था? दादा भाई नौरोजी की अध्यक्षता में हुआ था। इसकी विशेषता क्या थी? सबसे पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग हुआ था। अब क्वेश्चन अगर आपका रहता है पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग जो है वो किस अधिवेशन में हुआ था, तो आंसर क्या होगा? 1906 के अधिवेशन में पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग किया गया था। किसके अध्यक्षता में किया गया था पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग? तो दादा भाई नौरोजी के अध्यक्षता में किया गया था। अब यहाँ है 1907 का अधिवेशन जो कहाँ हुआ था? सूरत में हुआ था। किसके अध्यक्षता में? रास बिहारी घोष के अध्यक्षता में। और इसकी विशेषता क्या थी? तो कांग्रेस का विभाजन, गर्म दल और नरम दल। ये तो आप सभी लोग पढ़े होंगे कि कांग्रेस का विभाजन कौन कौन से दल थे, एक था गर्म दल और एक था नरम दल, यानी गर्म दल के एक नेता थे और एक नरम दल के नेता थे। तो अगर पूछता है क्वेश्चन कांग्रेस का विभाजन, जो गर्म दल है नरम दल, इसका जो विभाजन है वो किस अधिवेशन में हुआ था? तो 1907 के अधिवेशन में हुआ था। कहाँ पे? सूरत में। किसके अध्यक्षता में? रास बिहारी घोष के अध्यक्षता में। तो इन सारे पॉइंट्स को आप लोग को नोट कर लेना है, कॉपी में अच्छे से उतार लीजिए ताकि आप एग्जाम से पहले इन सभी चीज़ों को देख के जाए। नेक्स्ट देखिए अधिवेशन 1911 कहाँ पे हुआ था? कोलकाता में हुआ था। अध्यक्ष कौन थे? विशन नारायण धर थे। विशेषता क्या था? जना गण मना जो है वो पहली बार गाया गया था। अब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, जना गण मना जो है वो पहली बार किस अधिवेशन में गाया गया था? तो कौन से अधिवेशन में पहली बार जना गण मना गाया गया था? तो 1911 के अधिवेशन में पहली बार गाया गया था। कहाँ पे? कोलकाता में। अब देखिए वंदे मातरम भी पहली बार कहाँ गाया, गाया गया था? तो कोलकाता में। और जना गण मना जो है वो भी कोलकाता में। अभी इसके अध्यक्ष कौन थे? ये जो जना गण मना जो है इसके अध्यक्ष जो है वो कौन थे जो पहली बार गाया गया था? तो बिशन नारायण धर थे। अब यहाँ पे एक पॉइंट देख लीजिए, पहली बार जना गण मना जो है राष्ट्रगान और वंदे मातरम राष्ट्रगीत कहाँ पे गाया गया था? क्वेश्चन एक बन गया, पहली बार कहाँ गाया गया था? तो कोलकाता में गाया गया था। अब ये जो जना गण मना है ये जो है संगीत है, एक संगीत है, और ये जो है वंदे मातरम ये देशभक्ति भजन है। ये जो है ना गीत, ये भजन है। अब इसे गाया किसे, किसने था? वंदे मातरम को बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने गाया, गाया था। कब गाया था? तो अठारह सौ बिरासी में गाया था। क्लियर है, अठारह सौ बिरासी में। और ये जो है ये संस्कृत और बंगला, ये जो है वंदे मातरम ये संस्कृत और बंगला ये मिश्रित भाषा में था। वंदे मातरम संस्कृत और बंगला जो है उसको मिश्रित भाषा में ये गाया गया था। अब नेक्स्ट देखिए अधिवेशन 1916 जो कि कहाँ हुआ था? लखनऊ में हुआ था। अध्यक्ष कौन थे? अंबिका चरण मजुमदार थे। अब विशेषता क्या था? नरम दल और गरम दल का एकीकरण, कांग्रेस और मुस्लिम लीग का भी समझौता। अब गर्म दल और नरम दल जो है ये दलों का एकीकरण किस अधिवेशन में हुआ था? तो 1916 में। कहाँ पे? लखनऊ में।
और साथ ही कांग्रेस और मुस्लिम लीग का जो समझौता हुआ था वो किस अधिवेशन में हुआ था? तो 1916 के अधिवेशन में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? लखनऊ में हुआ था। इसके अध्यक्ष कौन थे? तो अंबिका चरण मजुमदार थे। क्लियर है यहाँ तक? नेक्स्ट देखिए अधिवेशन 1917 जो कि कहाँ पे हुआ था? कोलकाता में हुआ था। अध्यक्ष कौन थे? एनी बेसेंट थे। विशेषता क्या था? कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष। अब पूछा जाता है यहाँ पे क्वेश्चन, जैसे कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष जो, जो है वो किस अधिवेशन में चुनी गई थी? तो अधिवेशन 1917 में। कहाँ पे? कोलकाता में। उस समय अध्यक्ष कौन थे? तो एनी बेसेंट थे। तो क्लियर है यहाँ तक। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है अधिवेशन 1924, ये कहाँ पे हुआ था? बेलगांव में हुआ था। अध्यक्ष कौन थे? महात्मा गांधी। अब देखिए यहाँ महात्मा जी आ गए। 1924 में हुआ था अधिवेशन, कहाँ पे? बेलगांव में हुआ था। अध्यक्ष कौन थे? महात्मा गांधी थे। विशेषता क्या था? कांग्रेस का 40वां अधिवेशन और एकमात्र अधिवेशन जिसमें गांधी जी अध्यक्ष बने थे। अब क्वेश्चन अगर पूछ देता है कांग्रेस का 40वां अधिवेशन या फिर एकमात्र ऐसा अधिवेशन जिसमें गांधी जी अध्यक्ष बने थे, वो अधिवेशन कौन सा था? तो कौन सा था? 1924 का अधिवेशन था। कहाँ पे हुआ था? स्थान क्या था? बेलगांव था। अध्यक्ष कौन थे? तो महात्मा गांधी थे। महात्मा गांधी थे जिन्होंने 1924 के अधिवेशन में पहले जो है वो अध्यक्ष बने थे और कांग्रेस का 40वां अधिवेशन और एकमात्र अधिवेशन जिसमें गांधी जी जो है वो अध्यक्ष बने थे। क्लियर है, इसे ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए अधिवेशन 1925 कहाँ पे हुआ था? कानपुर में हुआ था। किसकी अध्यक्षता में? सरोजनी नायडू की अध्यक्षता में। विशेषता क्या था? प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष। अब यहाँ है प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष जो है वो किस अधिवेशन में चुनी गई थी? तो अधिवेशन 1925 में। कहाँ पे? कानपुर में। अध्यक्ष कौन थी? तो सरोजिनी नायडू थी। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए अधिवेशन 1929 कहाँ पे हुआ था? लाहौर में हुआ था। किसके अध्यक्षता में? जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में। विशेषता क्या था? पूर्ण स्वराज की मांग। अब ये जो स्वराज, एक हम लोग पढ़े थे स्वराज शब्द का प्रयोग, ठीक है, स्वराज शब्द का प्रयोग जो है वो किस अधिवेशन में हुआ था? किसमें हुआ था? 1906 के अधिवेशन में हुआ था सबसे पहले स्वराज शब्द का प्रयोग। अब इसमें देखिए पूर्ण स्वराज की मांग कर दी गई थी। अब पूछा जाता है कि पूर्ण स्वराज की मांग जो है वो किस अधिवेशन में की गई थी? तो उन्नीस सौ उनतीस के अधिवेशन में की गई थी। और स्वराज शब्द का पहली बार प्रयोग किस अधिवेशन में हुआ था? तो 1906 के अधिवेशन में हुआ था। स्थान कोलकाता था। कौन थे अध्यक्ष उस समय? तो दादा भाई नौरोजी थे। क्लियर है यहाँ तक? अब यहाँ देखिए कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष, पहली जो भारतीय महिला अध्यक्ष है वो सरोजनी नायडू है और कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष जो है वो एनी बेसेंट है। इसे ध्यान रखना है, बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि कांग्रेस की जो पहली भारतीय महिला, यहाँ पे देखिए भारतीय महिला अध्यक्ष बोला है तो सरोजनी नायडू है। और यहाँ देखिए कांग्रेस की यहाँ पे कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बोला है, यहाँ भारतीय महिला अध्यक्ष बोला है, यहाँ कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष बोला है और यहाँ कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बोला है। कौन है? एनी बेसेंट है। तो इस पॉइंट को अच्छे से ध्यान रखना है कि कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? सरोजिनी नायडू। और कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष, इसमें मात्र महिला अध्यक्ष लगा है, इसमें भारतीय नहीं लगा है, तो सिर्फ महिला अगर पूछता है तो एनी बेसेंट होगा। नेक्स्ट देखिए अधिवेशन 1931। अब 1931 जो है वो कहाँ पे हुआ था? कराची में हुआ था। कहाँ, किसकी अध्यक्षता में? वल्लभ भाई पटेल की अध्यक्षता में। विशेषता क्या था? मौलिक अधिकार का प्रस्ताव पारित। अब मौलिक अधिकार का जो प्रस्ताव है वो किस अधिवेशन में पारित किया गया था? तो अधिवेशन 1931 जो है उसमें पारित किया गया था मौलिक अधिकार का प्रस्ताव। कौन से स्थान पे? कराची में। किसकी अध्यक्षता में? वल्लभ भाई पटेल की अध्यक्षता में। अब अधिवेशन 1937 देख लीजिए कहाँ पे हुआ था? तेजपुर में हुआ था। अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। विशेषता क्या था? प्रथम अधिवेशन जो गांव में हुआ था। अब पूछा जाता है प्रथम अधिवेशन जो गांव में हुआ था वो किस अधिवेशन में हुआ था? तो उन्नीस सौ सैंतीस का अधिवेशन था। नेक्स्ट है अधिवेशन 1938, कहाँ पे हुआ था? हरिपुर में हुआ था। सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में हुआ था। विशेषता क्या था? इसमें राष्ट्र नियोजन समिति का गठन किया गया था। अब सबसे पहले किस अधिवेशन में राष्ट्र नियोजन समिति जो है उसका गठन किया गया था? तो अधिवेशन 1938 में। कहाँ पे? हरिपुर में। किसके अध्यक्षता में? सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में। नेक्स्ट देखिए अधिवेशन उन्नीस सौ उनचालीस कहाँ पे हुआ था? त्रिपुरी में हुआ था। ये कहाँ पे हुआ था? ये त्रिपुरी में हुआ था। ये जो है त्रिपुरी, ये मध्य प्रदेश का एक गांव है। क्लियर है? अध्यक्ष कौन थे? सुभाष चंद्र या फिर राजेंद्र प्रसाद बाद में अध्यक्ष बने थे। इसके जो पहले अध्यक्ष थे वो सुभाष चंद्र थे, उसके बाद जो बने थे अध्यक्ष वो राजेंद्र प्रसाद थे। अब यहाँ देख लीजिए उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस दोबारा कांग्रेस के अध्यक्ष बन गए थे। जो उन्नीस सौ उनचालीस था, पहले तो बने थे सुभाष चंद्र बोस, उसके बाद दोबारा जो है वो कांग्रेस के अध्यक्ष बन गए थे। लेकिन क्या हुआ था, सुभाष चंद्र बोस और महात्मा गांधी के उम्मीदवार जो थे पदावी सीतारमैया जो थे, उनके बीच मतदान हुआ। इन दोनों के बीच जो है वो क्या हुआ था, मतदान हुआ था, जिसमें सुभाष चंद्र बोस जो है वो जीत गए थे, लेकिन उन्होंने त्याग पत्र दे दिया। अब बात आता है कि इन्होंने त्यागपत्र क्यों दिया, जो सुभाष चंद्र बोस है उन्होंने त्यागपत्र क्यों दिया, क्योंकि ये जो महात्मा गांधी थे वो नहीं चाहते थे वो बने, इसलिए उन्होंने त्यागपत्र दे दिया और उसके बाद जो है राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष बनाया गया। नेक्स्ट देखिए अधिवेशन 1940, ये कहाँ पे हुआ था? तो रामगढ़ में हुआ था। अध्यक्ष कौन थे? मौलाना अबुल कलाम आजाद थे। विशेषता क्या था? मौलाना आजाद जो है लगातार छह वर्ष तक कांग्रेस के अध्यक्ष पद पर रहे थे। नेक्स्ट है अधिवेशन 1946, जो कि कहाँ हुआ था? मेरठ में हुआ था। अध्यक्ष कौन थे? आचार्य जे बी कृपलानी थे। क्लियर है? इसके अध्यक्ष कौन थे? आचार्य जे बी कृपलानी थे। विशेषता क्या था? आजादी के समय यही अध्यक्ष थे। अब आजादी के समय जो है वो कौन से अध्यक्ष थे? तो याद रखिएगा आचार्य जे बी कृपलानी थे। कौन से अधिवेशन था? तो उन्नीस सौ छियालीस का, कहाँ पे? मेरठ में।
अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, उसे देख लेते हैं कौन कौन से पॉइंट है। कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? अब ये जो कांग्रेस है उसके प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। इसे ध्यान रखना है इन सारे पॉइंट्स को। व्योमेश चंद्र बनर्जी जो है वो कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष बने थे। कांग्रेस के प्रथम मुसलमान अध्यक्ष कौन थे? अब ये जो है ये प्रथम अधिवेशन के अध्यक्ष थे। अब कांग्रेस के प्रथम मुसलमान अध्यक्ष कौन थे? तो बदरुद्दीन तैयबजी थे। प्रथम मुसलमान अध्यक्ष अगर पूछ देता है तो बदरुद्दीन तैयबजी थे। इन सारे पॉइंट्स को ध्यान रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है। क्लियर है? प्रथम यूरोपियन जिसने कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। अब प्रथम यूरोपियन कौन थे जिन्होंने कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तो जॉर्ज बुले थे। नेक्स्ट है प्रथम महिला जिसने कांग्रेस के अधिवेशन को संबोधित किया। अब प्रथम महिला कौन थी जिसने कांग्रेस का जो अधिवेशन था उसको संबोधित की थी? तो कादम्बनी गांगुली थी। क्लियर है? पहली महिला अध्यक्ष थी कादम्बनी गांगुली जिसने कांग्रेस के अधिवेशन में संबोधित किया था। प्रथम यूरोपियन महिला तथा प्रथम महिला अध्यक्ष जिसने कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की कौन थी? एनी बेसेंट थी। क्लियर है? प्रथम यूरोपियन महिला तथा प्रथम महिला अध्यक्ष दोनों यूरोपियन महिला पूछे या प्रथम महिला अध्यक्ष जिसने कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की कौन थी? तो एनी बेसेंट थी। नेक्स्ट है, जिस अधिवेशन में पहली बार भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम गाया गया था, कौन से अधिवेशन में गाया गया था पहली बार भारतीय का राष्ट्रगीत वंदे मातरम? तो अठारह सौ छियानवे में गाया गया था। कहाँ पे गाया गया था? तो कोलकाता में गाया गया था। क्लियर है? कांग्रेस अधिवेशन में इस अधिनियम के अध्यक्ष रहमतुल्ला सयानी ने स्वयं इसे गाया था। क्लियर है? कांग्रेस अधिवेशन में इस अधिवेशन के जो अध्यक्ष थे रहमतुल्ला सयानी ने स्वयं इसे गाया था। वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ से अधिकृत है। जो वंदे मातरम है ये किसकी रचना है? बंकिम चंद्र चटर्जी के। उसके उपन्यास आनंद मठ के अधिकृत है। भारत में आज़ादी के समय जेबी कृपलानी कांग्रेस के अध्यक्ष थे। अब जो भारत में आज़ादी, जब आज़ाद हो रहा था भारत, उस समय वहाँ के कांग्रेस के जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? तो जेबी कृपलानी जो है वो कांग्रेस के अध्यक्ष थे। क्लियर है? नेक्स्ट है, स्वतंत्रता के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में कांग्रेस के विशेष अधिवेशन नई दिल्ली में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में संपन्न हुआ था। अब स्वतंत्रता के बाद यानी जब स्वतंत्र हो गया उन्नीस सौ सैंतालीस में कांग्रेस के विशेष अधिवेशन नई दिल्ली में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में जो है वो संपन्न हुआ था। कांग्रेस के सबसे ज़्यादा समय तक तथा सबसे कम उम्र के अध्यक्ष कौन थे? तो अब्दुल कलाम आज़ाद थे। याद रखिएगा इसे, कांग्रेस के सबसे ज़्यादा समय यानी सबसे ज़्यादा समय तक और सबसे कम उम्र के अध्यक्ष कौन थे? अब्दुल कलाम आज़ाद थे, 1940 से 1945 तक। यहाँ देखिए कांग्रेस की स्थापना के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ग्लैडस्टन थे। क्लियर है? कांग्रेस का जब स्थापना हुआ था उस समय ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री थे वो कौन थे? तो ग्लैडस्टन थे। कांग्रेस की स्थापना के समय भारत के वायसराय लॉर्ड डफरिन थे।
कांग्रेस का जब स्थापना हो रहा था उस समय भारत का जो वायसराय था वो कौन था? तो लॉर्ड डफरिन था। अब यहाँ देखिए previous year question, बीपीएससी द्वारा ली जाने वाली जो भी एग्जाम है उसमें भारतीय राष्ट्र आंदोलन के टॉपिक जो है उससे संबंधित कौन-कौन से प्रश्न जो है वो पूछे गए हैं, उन सारे प्रश्न को देख लेते हैं। तो पहला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्र गीत वंदे मातरम पहली बार किस राजनीतिक अवसर पर गाया गया था? अठारह सौ छियानवे आईएनसी सत्र में, या फिर 1903 आईएनसी सत्र में, या 1911 आईएनसी सत्र में, या फिर 1900 आईएनसी सत्र में। तो किसमें गाया गया था? तो उन अठारह सौ छियासी के आईएनसी सत्र में, यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस अधिवेशन में। अठारह सौ छियानवे का जो इंडियन नेशनल कांग्रेस अधिवेशन था उसमें सबसे पहली बार वंदे मातरम जो है वो गाया गया था। अब भारतीय राष्ट्र कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ हुआ था? अब जो भारतीय राष्ट्र कांग्रेस है इसका पहला अधिवेशन जो है वो कहाँ पर हुआ था? तो कहाँ पे हुआ था? बम्बई में, मद्रास में, कोलकाता में या फिर सूरत में। तो कहाँ हुआ था? बम्बई में सबसे पहली बार हुआ था भारतीय राष्ट्र कांग्रेस का पहला अधिवेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्र कांग्रेस की स्थापना कब किया गया था? अब जो भारतीय राष्ट्र कांग्रेस है इसका स्थापना कब किया गया था? 21 दिसंबर अठारह सौ इक्यासी में, 22 अगस्त उन्नीस सौ पचासी में, 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी में या 25 नवंबर अठारह सौ पचासी में। तो कब किया गया था सबसे पहले? तो 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्र कांग्रेस की स्थापना जो है वो की गई थी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ पर रखे गए वार्षिक सत्र में महात्मा गांधी को भारतीय राष्ट्र कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था? अब कहाँ पे, कहाँ पे वार्षिक सत्र में महात्मा गांधी को जो है भारतीय राष्ट्र कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था? तो यह आप सभी को पढ़ाया गया अभी थोड़ी देर पहले। कहाँ पे किया गया था? अहमदाबाद में, पूना में, बेलगांव में या कानपुर में। सबसे पहले जो राष्ट्र कांग्रेस का, भारतीय राष्ट्र कांग्रेस का जो अध्यक्ष चुना गया था वो कहाँ पे? बेलगांव में चुना गया था। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वराज शब्द का प्रयोग सबसे पहले दादा भाई नौरोजी ने डैश में, डैश में आयोजित कांग्रेस अधिवेशन में किया था। अब स्वराज शब्द का प्रयोग जो है वो सबसे पहले दादा भाई नौरोजी जो थे उन्होंने कब और कहाँ पे किया था, किस स्थान पे किया था? तो क्या होगा? पहले 1904 में बम्बई में किया था, 1906 में कोलकाता में किया था, 1907 में सूरत में किया था या 1916 में लखनऊ में किया था। तो कहाँ पे किया था? सबसे पहले 1906 में कोलकाता में किया था। क्लियर है? स्वराज शब्द का प्रयोग सबसे पहले दादा भाई नौरोजी ने 1906 ईस्वी में कहाँ पे? कोलकाता में आयोजित किया था, कांग्रेस अधिवेशन में किया था। क्लियर है यहाँ तक आप सभी को? तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसको और आगे कंप्लीट करेंगे और साथ ही कुछ भी प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चन को देखेंगे। तो वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और जितना ज़्यादा हो सके दूसरों तक शेयर कीजिएगा ताकि दूसरे को भी हेल्प मिल सके। Thank you.